इस वीडियो में एक छोटी सी सवाल जो कि अक्सर लोगों को कंफ्यूस कर जाता है AC तो चल रहा है पडोसी का AC अच्छा कूलिंग भी करता है और उसके पीछे के साइड पानी भी आ रहा है लेकिन हमारे वाले AC चल रहा है लेकिन पानी नहीं आ रहा है यही सवाल आपके मन में भी आ रहा होगा तो मैं इस वीडियो में आपको चैक करना सिखाऊंगा कि आप अपने AC को किस तरीके से चैक करेंगे ताकि आप भी पैचान लोगे कि पडोशी का AC कूलिंग भी कर रहा है, पानी पीछे आ रहा है, लेकिन आपके AC कूलिंग तो हो रही है, लेकिन पानी पीछे नहीं आ रही है, तो इसके पीछे क्या रिजन्स हो सकते हैं, देखिए एक AC जब प्रोपर काम करता है, अच्छी तर पानी बनना कम हो जाता है, और गैस ही नहीं हो, यानि कि गैस खतम हो जाए तो उससे पानी नहीं बनेगी, ठीक है, तो इक उधारन के लिए मैं आपको यहां पर मेरे AC को चालू करके, चेक करके दिखाता हूं, देखिए, यह मैंने अपना AC स्टार्ट कर रहा हूं, यह के बाद आप अपने AC की इंडोर यूनिट के साइट पर इस तरीके से चैट करेंगे, इसी मैंने अभी स्टार्ट किया है, लेकिन आप 5-10 मेंट के बाद चैक करेंगे, तो यहां पर इस पैनल को खोलो इस तरीके से, और यह जाली है, उसको उठाएं, किम्रत थोड़ा सा औ और पास लेके आता हूं, ताकि चीज़े और अच्छे से दीखें, यहां पर अब आप पैचान सकोगे कि आपकी AC में पानी क्यों नहीं बन रहा, फोर यह मेरा AC एक्जम्पल है, आप अपने AC को देखेंगे, तो यह जो देख पा रहा है, यह जो कॉपर की जो लाइनी होती है, उसमें से पानी बनकर आ रही है या नहीं आ रही है, अगर गैस कम हो जाए, थोड़ी सी गैस कम हो जाए, तो यह जो परत दीख रहा है, उसमें आइस की परत बनेगी, तो भी पानी कम हो जाता है, क्योंकि गैस कम हो गया थोड़ा सा, तो यहां पर जो है, आइस की परत वाइट डीखने लगेगा और अगर यहां पर वाइट वाइट भी नहीं दी ग्रम यहां पर पानी की जो रहा है आपके एसी में गयास की कमी हो गहीं है पर आपके एसी वर्क नहीं कर रहा है इस तरीके से आप पैचान लोग है कि आपके AC में पानी नहीं आ रही है तो उसकी पीछे क्या रीजन्स हो सकते हैं तो इस वीडियो से जानकारी मिल गया हो तो वीडियो को लाइक सेर कीज़ेगा फिर से लाएंगे नहीं वीडियो आम नहीं जानकारी लेगा